नमस्कार, kalpana chaubey recipes में आपका स्वागत है। मैं डायबिटीज़ के हिसाब से ये रेसिपी बना रही हूँ। ये मधुमेह या शुगर के लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है। करेले को पहले बड़े-बड़े पीस में कट कर ली हूँ और फिर इसे एक चॉपर में हल्का सा बारीक कर ली हूँ। चाहे तो इसे एक चक्कू की सहायता से भी एकदम बारीक बारीक कट कर लेंगे। प्याज को भी इसी तरह से थोड़ा बारीक कर ली हूँ। अब गरम तेल में डाल देंगे जीरा और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। संतुलित मात्रा में करेले का सेवन डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा होता है। अब इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। करेले को थोड़ा सा फ्राई करने के बाद ही प्याज इसमें डालेंगे। प्याज डालने के बाद भी इसे हाई फ्लेम पर रुक रुक कर चलाते रहेंगे। करेले में पाए जाने वाले पोषक तत्व ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में मदद करते हैं और इंसुलिन की संवेदनशीलता को बढ़ाते हैं। करेले में पाए जाने वाले फाइबर पाचन तंत्र को मजबूत बनाते हैं। इस तरीके से करेले और प्याज की भुजिया बहुत जल्दी से तैयार हो जाती है। ये बिना छिलके वाली मसूर की दाल है। वैसे छिलके वाली मसूर की दाल भी बहुत ही फायदेमंद होती है। आज यही दाल बना रही हूँ। मसूर की दाल डायबिटीज़ के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। मसूर की दाल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम होता है और इसमें फाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है, जो पाचन क्रिया को बेहतर बनाती है। ये एक कप मसूर की दाल है, वजन में 100 ग्राम। इसे तीन से चार बार पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे और 100 ग्राम दाल में 500 सौ एम एल पानी डाल देंगे और इसमें डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक, हल्दी पाउडर और हींग। ये दाल पतीले में ही 10 मिनट में बनके तैयार हो जाता है। इसे पहले हाई फ्लेम पे ही रखेंगे और उबाल आने के बाद गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। ये दाल के ऊपर जो झाग आता है, इसे एक कलछी की सहायता से निकाल कर बाहर फेंक देंगे इसे। अब इसी टाइम पे गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे ही ये दाल धीरे-धीरे पक जाएगी। अब ये दाल तैयार होने वाली है। मसूर की दाल प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत है। इस दाल में और भी कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। मसूर की दाल से शरीर में बढ़े हुए बैड कोलेस्ट्रॉल को कम किया जा सकता है। वैसे तो ये दाल बिना तड़का लगाए ही बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, लेकिन आपको तड़का लगाना है तो एक चम्मच देसी घी में जीरा, राई, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च या लाल सूखी मिर्च डालकर तड़का लगा सकते हैं। बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर और कुछ मसाले भी डाल सकते हैं। दाल भी तैयार हो गया। अब चावल बना लेती हूँ। डायबिटीज़ में चावल खाना तो बिल्कुल ही मना होता है, लेकिन ये चावल आप निश्चिंत होकर खा सकते हैं क्योंकि इस चावल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम होता है। ये चावल व्रत में भी खाया जाता है। इसे समा या मोरधन का चावल भी कहते हैं। एक कप समा का चावल ली हूँ, वजन में ये 100 ग्राम है। इसे पानी से दो या तीन बार धो लेंगे। वैसे तो ये साफ ही रहता है। जिस कप से मैं चावल ली हूँ उसी कप से दो कप पानी डाल दूंगी।
एक कप चावल में दो कप पानी। वजन में देखें तो 100 ग्राम चावल में 200 सौ पानी। अब इसे गैस पे रख देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। समा के चावल में पाया जाने वाला high fibre blood glucose level को कंट्रोल में रखता है। समा के चावल में प्रोटीन और भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। फाइबर की मात्रा ज़्यादा होने से ये धीरे धीरे पचता है और लंबे समय तक भूख का एहसास नहीं होता और पाचन क्रिया भी मजबूत होती है। जैसे ही इसमें उबाल आना शुरू हो जाए तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। बीच बीच में एक दो बार चला देंगे। इसको ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर ये पुराना चावल होगा तो पतीले के तले में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अब ये तैयार हो गया है तो गैस ऑफ कर देती हूँ और दो मिनट के लिए इसे ढक देंगे। चावल को भी थोड़ा चेक कर ले रही हूँ, एकदम सॉफ्ट हो गया है ये, बन गया है चावल। इस चावल को पकने में सिर्फ छः से सात मिनट ही लगे। पंद्रह मिनट में खाना तैयार हो गया। इस चावल को मैं थोड़ा सा अलग अलग कर ले रही हूँ। एक एक दाना अलग अलग हो जाता है ये, और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। डायबिटीज़ में चावल खाने का एक अच्छा ऑप्शन है। अब इसे मैं एक प्लेट में सर्व कर ले रही हूँ। समा के चावल में एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में होते हैं। मैं आगे भी डायबिटीज़ के हिसाब से हेल्दी रेसिपीज़ अपलोड करती रहूँगी। डायबिटीज़ में ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर लेने के पहले एक प्लेट सैलेड खाना बहुत ज़रूरी है। वैसे मेरे अपने डाइट के हिसाब से ब्रेकफास्ट में खीरा, लंच में गाजर और डिनर में चुकंदर का सैलेड ले सकते हैं और अपने खाने के साथ में टमाटर और प्याज साथ में ले सकते हैं। ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।